Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे की हिंदी एक्सप्लेनेशन का पार्ट फोर है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। शीजिन उसे बताने आती है, मुझे इस बारे में कुछ भी पता नहीं था। यान बोलता है, मुझे दो घंटे के लिए बाहर जाना है। यान उसे मना कर देती है, पर तभी शाओ आकर उसे बोलता है, तुम्हारा असिस्टेंट कुछ टाइम के लिए जाना चाहता है तो जाने क्यों नहीं देती। और वो शीजिन को खींचकर अंदर ले जाता है। शीजिन उसे बोलती है, मैंने कब कहा कि मैं तुम्हारी फियांसी हूँ? हमारे पेरेंट्स ने वो सब बस मजाक में बोल दिया था, और तुम्हें ये सब बोलने से पहले एक बार पूछना तो चाहिए था ना। शाओ बोलता है, वो मैंने तुम्हारे अंकल की बोलती बंद करने के लिए बोला था ताकि वो कंपनी में तुम्हारी जगह तुम्हें वापस दे सके, पर जो मैंने कहा है मैं उसके लिए एकदम सीरियस हूँ। मैं तुम्हें शादी कर कर अपने साथ ले जाऊंगा। दूसरी तरफ इन दोनों का रोमांस चल रहा होता है। जूली बोलती है, कहीं कोई आ ना जाए। लुफान बोलता है, कोई नहीं आने वाला, और दोनों शुरू हो जाते हैं। पर तभी इन्हें पता चलता है यहाँ पर येन आ गया है। लुफान को तो गुस्सा आ जाता है, इवन वो तो उसे एक मारने भी वाला था, लेकिन उसकी उतरी हुई शक्ल देखकर रुक जाता है। क्या हो गया तुम्हें? यान बोलता है, क्या तुम मेरे साथ बैठकर थोड़ी सी ड्रिंक कर सकते हो? लुफान उसके साथ बैठ जाता है। जब तुम उसे लाइक करते हो तो उसे बोल क्यों नहीं देते हो? यान बोलता है, पर उसका तो ऑलरेडी फियांसी है। लुफान बोलता है, क्या उसने खुद अपने मुंह से ये बात मानी है क्या वो उसका फियांसी है? जब तक उसकी शादी नहीं होती या फिर वो खुद इस बात को नहीं मानती तब तक तुम्हारे पास चांस है उसे डेट करने का। वैसे तुम्हारी वजह से मेरा इम्पोर्टेंट काम डिस्टर्ब हो गया, कुछ तो सोचा करो दूसरों के बारे में, आगे से ऐसा मत करना। और वो उसके बाद वापस जूली के पास आ जाता है। देखा ना, मैं जल्दी वापस आ गया, लेकिन तभी लुढ़क जाता है। बेचारी जूली तो उसका इंतजार करती रह जाती है। इधर यान उसी जगह पर आता है जहाँ पर वो शीजिन के साथ घूमने आया था। वहाँ पर उसे शीजिन की ड्रेस का जिप भी मिल जाता है। यान की लोकेशन से पता चल जाता है वो कहाँ पर है, तो वो भी वहाँ पर आ जाती है। शीजिन बोलती है, मैंने तुम्हें दो घंटे का वक्त दिया था, अब खत्म हो गए हैं। यान तो उसे देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। शीजिन पूछती है, तुमने इतनी ज्यादा पी क्यों रखी है? लेकिन यान तो उसे हग कर लेता है, जिससे शीजिन को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। घर आने के बाद यान उसके लिए खाना बनाता है। शीजिन उसे समझाती है, मुझे उस फियांसी वाली बात के बारे में कुछ भी नहीं पता था, मुझे नहीं लगा था वो सबके सामने ऐसे बोल देगा, मैं उसे समझा दूंगी। वैसे तुम उस जगह पर क्यों गए थे? यान उसे दिखाता है, मैं इस जिप को लेने के लिए गया था। नेक्स्ट डे शाओ शीजिन को मैसेज करता है, आज तुम्हें मेरी ग्रैंडमा से मिलने जाना है। शीजिन को वहाँ जाने में अजीब लग रहा था, इसलिए यान बोलता है, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा। यान को देखने के बाद शाओ की तो शक्ल उतर जाती है, क्योंकि उसे लगा था वो शीजिन के साथ अकेले टाइम स्पेंड कर पाएगा। शाओ की ग्रैंडमा को भूलने की बीमारी थी, इसलिए अपने पोते को भूलकर यान को अपना पोता समझ लेती है। अरे वाह, तुमने तो अपने लिए गर्लफ्रेंड भी ढूंढ ली है। शाओ अपनी ग्रैंडमा को बहुत समझाता है, अरे मैं आपका पोता हूँ, लेकिन ग्रैंडमा तो बोलती है तुम तो ड्राइवर हो और वही बनकर रहो, चलो जल्दी से जाकर गाड़ी से सामान लेकर आओ। ग्रैंडमा के-पॉप आइडल्स के कॉन्सर्ट देखकर बोलती है, मुझे भी यहाँ जाना है।
यान बोलता है, मैं आपको जरूर लेकर जाऊंगा। दूसरी तरफ जूली और लुफान चैरिटी के सर्टिफिकेट लेकर कंपनी में जाते हैं, पर वहाँ पर कोई काम नहीं बन पाता। वापस आते वक्त शीजिन शाओ से पूछती है, भाई तुम अब्रोड कब वापस जा रहे हो? शाओ बोलता है, इस बार तो मैं तुम्हें लेने आया हूँ तो तुम्हें लेकर ही जाऊंगा। घर पहुँचने के बाद जूली शीजिन को बताती है, वो सर्टिफिकेट किसी ने भी कंपनी में एक्सेप्ट नहीं किए क्योंकि कंपनी में अब लोग ही नहीं बचे, सब छोड़कर जा रहे हैं, कंपनी काफी लॉस में चल रही है। शाओ बोलता है, मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, वैसे भी मैंने तुम्हारे अंकल के साथ मीटिंग फिक्स की है जहाँ पर हम दोनों को जाना है। इवन शाओ तो अपने साथ एक रेनोवेटर भी लाया था ताकि वो शीजिन के घर को अच्छे से देखकर अब्रोड में भी उसके लिए वैसा ही घर बना सके। शीजिन बोलती है, ये सब करने की क्या जरूरत है, लेकिन शाओ नहीं मानता, उसे लेकर बेडरूम में आ जाता है बेडरूम दिखाने। रेनोवेटर बोलता है, पर इस बेड पर तो दो लोग सोते हैं ना। शाओ को लगता है जरूर जूली के साथ शीजिन सोती होगी, इसलिए उसका नाम ले देता है। इवन ये तो शीजिन की अलमारी भी देखने वाला था, पर शीजिन उन्हें बाहर भेज देती है। पीछे से शाओ उसकी अलमीरा देख लेता है, जहाँ पर वो यन के कपड़े देखकर समझ जाता है ये शीजिन के साथ रहता है, इसलिए वो शीजिन को बोलता है, मुझे बाहर कपड़े खरीदने जाना है, तो क्या मैं तुम्हारे असिस्टेंट को अपने साथ लेकर जा सकता हूँ? बाहर आने के बाद शाओ उससे पूछता है, क्या तुम शीजिन के साथ सोते हो? वो हाँ बोल देता है। शाओ बोलता है, और वो अलमीरा में कपड़े जो रखे हैं वो तुम्हारे हैं? यान बोलता हाँ। शाओ बोलता है, मैं तुम जैसे लड़कों को अच्छे से जानता हूँ जो अमीर लड़कियों को फांस कर खुद भी अमीर बनना चाहते हैं, और उसने तुम्हें अपना असिस्टेंट क्यों बनाया है जबकि तुम्हें तो कुछ आता जाता भी नहीं है। यान बोलता, मुझे क्या मालूम, खुद मेरे पास आई थी और मेरे से कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाया। शाओ बोलता है, किसी और को जाकर फूल बनाना क्योंकि वो मेरी है। घर आने के बाद शीजिन उसे बोलती है, चलो मीटिंग में चलते हैं, लेकिन यान उससे पूछता है, तुमने मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट क्यों किया था? शीजिन तो शॉक हो जाती है। तभी शाओ बोलता है, ये हमारे साथ मीटिंग में नहीं जाएगा, और उसे खींचकर वहाँ से ले जाता है। शीजिन उससे पूछती है, तुमने उसे कुछ कहा है क्या? शाओ बोलता है, हाँ, मैंने उसकी औकात उसे याद दिला दी। और फिर चाचा जी के पास आकर बोलता है, आपने कंपनी में जो भी गड़बड़ की है वो सब कुछ मैं ठीक कर दूंगा, पर बदले में वापस शीजिन को कंपनी में उसकी जगह देनी होगी। लेकिन शीजिन का ध्यान तो अपनी घड़ी पर होता है क्योंकि वो रुकी नहीं रही थी, इसलिए उसे टेंशन हो जाती है। और इधर चाचा जी भी साइन करने में बहाने बना रहे होते हैं, इसलिए शीजिन बोलती है चलो बाद में साइन करेंगे, और घर आ जाती है। यान इसके लिए सारा खाना बनाकर घर से जा रहा होता है कि तभी शीजिन घर पहुंच जाती है। तुम कहाँ जा रहे हो? यान उसे कॉन्ट्रैक्ट के पैसे वापस करता है। मैं तुम्हारे असिस्टेंट बनने के काबिल नहीं हूँ, इवन मैं तुम्हारी कोई हेल्प भी नहीं कर सकता, सिर्फ शाओ ही है जो तुम्हारी हर मामले में हेल्प कर सकता है। तभी शाओ आकर पूछता है, तुम गई नहीं अभी तक? यान शीजिन से पूछता है, तुमने मुझसे कॉन्ट्रैक्ट क्यों किया था? लेकिन शीजिन शाओ के सामने वो घड़ी वाली बात नहीं बता सकती थी, इसलिए यन वहाँ से चला जाता है। शीजन भी उसे रोकने जाती है पर शाओ उसे रोक लेता है। तुम्हारा किसी और लड़की के साथ एक घर में रहना सही नहीं है, मैं तुम्हारा फियांसी हूँ, बाहर वाले क्या क्या बातें बनाएंगे। शीजन बोलती है किसने कहा तुम मेरे फियांसी हो? हमारे पेरेंट्स जो कि अब इस दुनिया में है भी नहीं, उन्होंने मजाक में ये बात बोल दी थी। और शाओ से अपना हाथ छुड़वा कर येन को ढूंढने के लिए चली जाती है। और इधर शाओ शीजिन के साथ अपनी वाली फोटो देखकर दुखी हो रहा होता है। शीजिन को येन कहीं भी नहीं मिलता, इसलिए थक हार कर घर वापस आ जाती है। घर पर उसे येन का लेटर मिलता है जिसमें उसने शाओ के लिए लिखा होता है कि शीजिन को क्या पसंद है, वो कब क्या खाना पसंद करती है। ये देखकर शीजिन तो रोने लग जाती है। शाओ को भी अब शीजिन के लिए बुरा लग रहा होता है। मुझे तुम्हारे असिस्टेंट को ऐसे यहाँ से जाने नहीं देना चाहिए था। शीजिन बोलती है वो मेरा असिस्टेंट नहीं था। शाओ बोलता है सॉरी, माफ कर दो। नेक्स्ट डे शाओ चाचा जी से मिलने आता है और उन्हें मना लेता है। मैं आपके सारे घपलों को कवर कर लूंगा, पर आप प्लीज ये सीईओ की पोजीशन शीजिन को वापस कर दे। चाचा जी भी मान जाते हैं। जिसके बाद शाओ शीजिन को ये बात बता देता है और बोलता है मैं अब्रोड वापस अकेला जा रहा हूँ। शीजिन ओके बोल देती है। शीजिन को फ्लावर देखकर याद आता है जरूर वो फ्लावर वाले गार्डन में गया होगा, इसलिए उसे लेने के लिए निकल जाती है। इधर यान उस गूंगी लड़की को बता रहा होता है मैं शीजिन को पसंद करता हूँ, पर मुझे नहीं पता वो मुझे पसंद करती भी है या नहीं। मुझे लगता है उसके बचपन का दोस्त शाओ उसके लिए एकदम परफेक्ट है। लेकिन वो लड़की बोलती है तुम्हें उसे पहले अपनी फीलिंग के बारे में बताना चाहिए, फिर डिसीजन लेना चाहिए, नहीं तो बाद में तुम्हें रिग्रेट भी होगा। जिसके बाद वो शीजन से मिलने के लिए उसके घर आता है, पर शीजन तो वहाँ नहीं थी क्योंकि वो तो उससे मिलने के लिए गार्डन की तरफ चली गई थी। शीजन उसे नहीं मिलती तो उसे लगता है जरूर वो अब्रोड जा रही होगी, इसलिए एयरपोर्ट पर आ जाता है। वहाँ पर शाओ उसे बताता है वो मेरे साथ नहीं आई है, उसने तुम्हें चूज किया है। इधर ये लड़की शीजन को बताती है वो तुम्हें ढूंढने के लिए तुम्हारे घर गया है। फाइनली दोनों एक बीच पर मिल जाते हैं। यान बोलता है मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ। शीजन बोलती है मैं भी तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करती हूँ। ये सुनकर दोनों एक दूसरे को हग करते हैं और किस करने लग जाते हैं और दोनों अपने बीच में से ये पर्दे की दीवार भी हटा देते हैं। इधर लुफान और जूली टेंशन में होते हैं क्योंकि जब भी वो कुछ कर रहे होते हैं यान उनके घर में टपक पड़ता है। पर तभी लुफान को यान का मैसेज आता है मैंने शीजिन को प्रपोज कर दिया है, अब हम भी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो गए हैं। ये दोनों तो खुशी की मारी पागल हो जाते हैं क्योंकि अब वो इन्हें डिस्टर्ब करने नहीं आएगा। शीजन फिर से अपनी सीईओ की पोजीशन पर आ जाती है और साथ ही वो येन के साथ ऑफिस में रोमांस भी कर रही होती है। येन उसे डिनर पर लेकर आता है। मैं तुम्हें अपनी फैमिली से मिलवाना चाहता हूँ। शीजिन तो बहुत ज्यादा घबरा जाती है, लेकिन येन की फैमिली सिर्फ लुफान थी, इसलिए वो उसे लुफान और जूली से मिलवाता है। येन उसे बोलता है हम एक कॉन्ट्रैक्ट की वजह से मिले थे, तो मैं फिर से तुम्हारे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करना चाहता हूँ जो कि एक लव कॉन्ट्रैक्ट होता है, यानी डेली हग करना, किस करना।
इधर उधर घूमना, फोटोज क्लिक करना। दोनों उस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर देते हैं। दोनों अपनी इस रोमांटिक लाइफ में बहुत ज्यादा खुश थे। एक दिन यान अपनी आंटी से मिलने आता है, जहाँ पर दो चोर आंटी के डॉग चुरा कर भाग रहे थे। सभी डॉग को बचाने के लिए लड़ने लग जाते हैं और इन सब में वो चोर यान को चाकू मार देता है। इसलिए सब उसे हॉस्पिटल लेकर आते हैं, जहाँ डॉक्टर उसे बताता है कि उसका बहुत सारा खून बह गया है, इसलिए ब्लड की जरूरत रहेगी, पर उसका ब्लड ग्रुप बहुत ही रेयर है, इसलिए आसानी से नहीं मिलेगा। तभी शीजिन को याद आता है उसे एक बार हॉस्पिटल से कॉल आया था, डॉक्टर उसका ब्लड लेना चाहते थे क्योंकि उसका ब्लड ग्रुप रेयर था, लेकिन उसने मना कर दिया था। लेकिन आज शीजिन उसे बहुत सारा खून देती है। डॉक्टर उसे बोलता है सारा खून आप ही दोगे क्या? अब ये ब्लड ग्रुप आसानी से मिलता नहीं, इसलिए वो ही सारा खून दे देती है। इन सब में उसी की हालत बिगड़ जाती है। साथ ही उसकी घड़ी रुककर रिवर्स मोड की जगह सीधी चलने लग जाती है, जिसके बाद वो उसी जगह पर पहुंच जाती है। वो आदमी फिर से उसे बोलता है तुमने कब से लेने की जगह देना शुरू कर दिया, चलो अच्छा ही है, इसीलिए तुम्हारी जान बच गई। तुमने किसी को अपना टाइम दिया तो आज तुम्हें भी जीने का टाइम मिल गया, यानी कि तुम अब अपनी लाइफ में अच्छे से रह सकती हो। साथ ही उसके हाथ से वो घड़ी भी गायब हो जाती है। शीजिन पूछती है पर यैन बच गया है क्या? वो आदमी बताता है नहीं, वो अब इस बस में हमारे साथ जाएगा। शीजिन उसे रोकने जाती है। वो आदमी उसे बोलता है अगर तुम उसे रोकोगी तो तुम्हें उसकी जगह यहाँ हमेशा के लिए रहना होगा। लेकिन वो यैन को लेकर वहाँ से भागने लग जाती है, पर दोनों वहाँ से निकल नहीं पाते, वहीं पर फंस जाते हैं। यैन उसे बोलता है मेरे जाने का समय हो चुका है, मेरे चक्कर में तुम यहाँ मत रुको, और उसे किस कर कर वहाँ से भेज देता है। लेकिन जब शीजिन की आंखें खुलती है तो वो एक काउंसलिंग की ऑफिस में होती है। लुफान उसका थेरेपिस्ट होता है। शीजिन पूछती है ये सब क्या चल रहा है? वो थेरेपिस्ट बताता है ये सब दो महीने पहले शुरू हुआ था जब तुम्हारे डैड मुझसे थेरेपी लेने आए थे। एक्चुअली मेरे डैड सारा समय कंपनी को ही देते थे, जिस वजह से उनकी फिजिकली हेल्थ ठीक नहीं रहती और वो बहुत ही जल्दी मरने वाले थे, इसलिए उन्हें बड़ा अफसोस था वो अपनी बेटी को प्यार नहीं दे पाए, बस कंपनी में ही लगे रहे। वो तुम्हारे साथ ये सब नहीं होने देना चाहते थे। और जब उसके डैड की डेथ हो गई तो उसके बाद जूली ने ही लुफान को बताया था, यानी कि थेरेपिस्ट को। शीजिन भी अपने डैड की तरह सिर्फ कंपनी पर ही ध्यान देती है, उनकी तरह वो भी एक दिन ऐसे ही मर जाएगी। जिसके बाद लुफान ने उसे हिप्नोटाइज कर दिया और वो एक अलग दुनिया में चली गई जो शीजिन ने खुद ही बनाई थी, यानी कि वो सब एक भ्रम था, ताकि शीजिन सिर्फ काम पर ध्यान न दे, अपने बाकी रिश्तों की वैल्यू को भी जाने। और वो आदमी जो कुछ भी बोल रहा होता है वो लुफान ही होता है। शीजिन पूछती है क्या यैन भी इस दुनिया में सच में एग्जिस्ट करता है? लुफान बताता है हाँ, वो मेरा फ्रेंड है जो कि पेट फ्यूनरल चलाता है, उससे हमने हेल्प ली थी। शीजिन तो खुश हो जाती है, यानी कि वो जिंदा है, और उसके पास दौड़ी हुई आ जाती है। शीजिन यैन से पूछती है क्या तुम मुझे जानते हो? यैन हाँ बोल देता है। लुफान की पेशेंट होना, उसने मुझे एक बार हेल्प के लिए बुलाया था। शीजिन बोलती है मुझे कुछ टास्क कंप्लीट करने हैं, तो क्या मेरी हेल्प कर सकते हो? टास्क उसके उस दुनिया में येन के साथ रह गए थे, लव कपल वाले, वो वो इसके साथ पूरे करती है। शीजन सोचती है, पर इसे तो कुछ भी नहीं पता कि मैं इसे पसंद करती हूँ, इसलिए टास्क के बाद उसे thank you बोलकर चली जाती है। यान भी उसके पीछे पीछे आने लग जाता है। शीजन उससे पूछती है, तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? यान उसे बोलता है, मुझे दो मीटर के दायरे में रहना है ना। यानी इसे सब कुछ याद था। शीजिन तो खुशी की मारे उसे हक कर लेती है क्योंकि उसे अपना यान जो मिल गया था। और यहीं पर इस ब्यूटीफुल सी लव स्टोरी का दी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे, बाय बाय।